मैं सभी का सौगत करता हूँ फिजिस गान मुकेशना एक चानल पे आज हम लोग बहुत दी बढ़िया चीज पढ़ने वाले बच्चो जो की क्वीक रीजन फास्ट वीजन है हमारा इंटरफरेंस एंड डिफ्रेक्शन आज हमसे बच्चो पूरा फिजिस का मतलब पीटू का पूरा सिलेबस के पर क्रिविजन हुआ है जो सीटी वाले बच्चे और जो बच्चे चाहते हैं कि जो न्यू सिलेबस वाले मेरा चप्टर हो चुका है तो देख लेना एक बार ट्र इसके ऊपर है एक फिशन बड़ेंगों को कंडिशन फॉर ब्राइड बं श्यू कि पता होथा है कि न्हीं रहा तो और मल्टिपल मतलब बच्चो इंटरफरेंस मतलब क्या है दो व्योव का मिलना इंटरफरेंस मतला क्या दो व्योव का मिलना अगर दो व्योव मिल गई तो ब्राइड हो सकता या दार्क पॉइंट हो सकता वो डिपेंड होता है तो ब्राइड होता है आपको पता होना चाहिए बाद में dark bright dark bright आपनी torch नबच्चो ऐसे वाल पर लेके जाओ देखो इसे गोल-गोल round टार होते हैं यहाँ पर आपको dark देखेगा यहाँ पर bright होगा यहाँ पर dark देख लए नबच्चो ऐसे होता है कि नहीं तो वही चीज़ यार बाकी कुछ नहीं चलो resultant amplitude क्या होता है r is equal to the root of a1 square plus a2 square plus twice a1 a2 cos मतलब बच्चो amplitude कम दो वहो मिलने के बाद amplitude maximum कब होता है minimum कब होता है यह आपको देखना पड़ेगा इसका हम लोगों ने एक बात पूझे कि intensity directly proportional to the square of amplitude मतलब इसकी intensity brightness कितना जादा है यह amplitude decide करता है amplitude जादा square के form में intensity जादा तो path difference between two views around at a point is given तो इसके लिए फार्मूला लिखा है मैंने किक है bandwidth के लिए बच्चो फार्मूला लिखा है yaks is equal to lambda d divided by small capital D पता है ने बच्चो आपको मतलब source and screen के बीच में की दूरी होती है आपके पाल diagram होगी तो देख ले ना बच्चो a small d दो source virtual source का बीच में का distance होता है इसको ऐसे लिखते है two virtual sources होते है और यहाँ पर तयार होता है आपको पता है ना बच्चो यहाँ पर bright, dark, bright band ऐसे तयार होते है तो distance between the youngth bright band from center of interference pattern is given by अ मतलब यह और यह formula में क्या difference है जो यहाँ है जा यहाँ है देखो यहाँ पर यह मतलब integer नमल लगा ना यहाँ पर देखो twice n minus 1 है ना वही चीज़े बच्चो यह क्या है दो source के बीच में की virtual sources है लेकिन कौन से source है virtual उनके बीच में का अगर आपको दूरी निकालना है तो यह formula है आपके लिए समझे बच्चो कोई डेंशन चलो यह आपको लग रहा है कि फार्मोली जादा नहीं बच्चो में इस पे बीच में आप लोगों को यह sentence हो लिखे ना इसलिए लग रहा है अगर मैंने इस फार्मोली को लिखता तो shift in print the interference pattern when the transparent seat रही seat transparent seat is placed in the path of light कोई light है light पा minus 1 into t t is the thickness है in diffraction pattern diffraction समझते है light को bend होके आती है जैसे कि morning session में हम लोग देखते है morning तो हुई नहीं लेकिन पूरा earth के उपर ऊजाला होता है क्यों light bend होके diffraction होके आती है ages पे पता है न आपको तो यहाँ पर diffraction pattern minima रहा तो sin theta n lambda माक्जिमा रहा तो twice n plus 1 lambda मतलब कुछ नहीं बच्चो यहाँ पे खाली n है यहाँ यहाँ पे twice n मतलब थोड़ा दिमाग लगा के फार्मूले यहाँ लान करो यहाँ बस for microscope के लिए limit of resolution lambda divided by 2 mu sin alpha वहीं resolving power करना है तो इसका reciprocal करते है इसी को divide करते है बस उसको भी उल्टा लिखना पड़ेगा simple idea बच्चो बस for telescope के लिए limit of resolution 1.22 lambda by d resolving power उल्टा करो बस खत्यम किस्सा बच्चो इसके उपर आपको maximum दो सवाल आने के chances है आप लोग अच्छी तरस बढ़ना अब रही बात बच्चो बहुत सारे लोगों को लगता है कि यार थेरी बच्चो मैं बोलता हूं physics में concept के लिए करो यार बस जिन बच्चे को concept के लिए है how to use formula मतलब बहुत सारे बच्चो को formula balance है लेकिन हार formula के उपर हम लोग कितने mcq solve करके देख रहे हैं जहीं से कि मैंने आपको resultant amplitude कहा कम से कम इसके उपर 5-10 example solve करके देखना है हार formula के उपर आगर आपके यह target होगा बच्चो तो formula अच्छा बनेगा और इस formula पर सवाल कैसे आते है यह भी दिखने का अगर आपके पास target है तो target में एकदम कोई से exam में आ चुके बले वो गुदरात की CET हो बले MP की हो केरला की हो महराष्ट की हो कोई भी CET हर CET में कैसे सवाल आते है उससे हम लोगों को exam idea आ सकता है बच्चो की exam में कैसे सवाल पूछते है directly पूछते है formula basis पर क्या किसी को हम लोगों को complicated करने के कोशिश करते है तो यह अगर practice करोगे मैं sure shortboard आ बच्चो आपके दो के दो questions 100% हल कर पाओगे तो thanks for watching this video and best luck for your study